हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अर्धवार्षिक परीक्षा को लेकर, अर्धवार्षिक परीक्षा आप लोग यहाँ देख सकते हैं 22 तारीख से शुरू होने जा रही है और ये किन किन क्लासेस की होगी, साथ में इसका रिजल्ट कब कब आएगा और इसका कॉपी चेकिंग दोस्तों आप लोग स्कूल में नहीं होने वाला है। सबसे बड़ी बात, यानी कि एग्जाम तो स्कूल में होगा बट इसका जो कॉपी चेकिंग होगा वो इस संकुल स्तर पर होगा और रिजल्ट कब जारी होगा, इससे क्या फायदा होगा, आप लोग चलिए डिटेल में बताते हैं किन किन क्लासेस का एग्जाम होने वाला है। देखिए दोस्तों, साफ साफ यहाँ लिखा हुआ कि स्कूलों में 22 से होगी अर्धवार्षिक परीक्षा। देखिए आगे क्या लिखा है कि जिले के सरकारी स्कूल कक्षा तीन से सातवीं तक के छात्र छात्राओं की अर्धवार्षिक परीक्षा 22 दिसंबर से शुरू होगी। दोस्तों ये जो न्यूज है ये क्लास थ्री से लेकर के सेवन तक के विद्यार्थियों के लिए सबको शेयर कर दीजिए, सभी को बता दीजिए कि उनका एग्जाम 22 तारीख से शुरू होने वाला है। तो क्या दसवीं, बारहवीं, नौवीं, ग्यारहवीं का भी एग्जाम होने वाला है? चलिए आगे देखते हैं हम लोग। आगे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है कि बाईस दिसंबर से शुरू होगी। जेसीईआरटी यानी झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया, यानी कि आप लोगों का रूटीन भी जारी कर दिया कि कब कब कौन सा सब्जेक्ट होने वाला है। प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका में ली जाई ली जाएगी परीक्षा। जिस प्रकार दसवीं और बारहवीं का ओएमआर सीट में होने वाला है, ठीक है, उसी प्रकार दोस्तों इसमें आप लोगों का क्या होगा, प्रश्न पत्र सह उत्तर पुस्तिका, मतलब प्रश्न रहेगा उसी में आंसर लिखने का जगह रहेगा, उसमें आप लोगों का एग्जाम होगा। एक बच्चे के लिए अठारह रुपये दिए जाएंगे जिले को, ठीक है, एक एक बच्चे का एग्जाम होगा, उसका उत्तर पुस्तिका, प्रश्न सह उत्तर पुस्तिका तैयार करने के लिए अठारह रुपये यहाँ पर जिले को दिए जाएंगे। आगे देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा है कि धनबाद में ही सिर्फ एक लाख तीस हजार बच्चे इस परीक्षा में शामिल होंगे। कक्षा एक व दो के बच्चों की मौखिक परीक्षा होगी। ध्यान से सुनिए सभी क्लास के विद्यार्थी, आगे सभी क्लासेस का मैं न्यूज बताने वाला हूं। कक्षा एक व दो के बच्चों की मौखिक परीक्षा होगी, यानी कि उनसे मुंह से सवाल पूछा जाएगा और जवाब देंगे। कक्षा तीन से सातवीं तक के छात्रों को वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का जवाब देना होगा। यानी दोस्तों जो क्लास सेवन जो थ्री से लेकर के सेवन में पढ़ते हैं उनको वस्तुनिष्ठ यानी कि ऑब्जेक्टिव, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय, जिस प्रकार आप लोग का दसवीं और बारहवीं का पैटर्न है उसी पैटर्न पर उनका एग्जाम होगा। आगे देख सकते हैं छात्रों को प्रिंटेड प्रश्न पत्र सह उत्तर पुस्तिका देनी होगी। छात्रों को प्रिंटेड प्रश्न पत्र सह उत्तर पुस्तिका, यानी कि जो प्रश्न रहेगा उसी में उत्तर लिखना होगा, ठीक है, उसमें स्पेस छोड़ा रहेगा, उसमें आप लोग आंसर देना होगा। जिले के सोलह सौ नब्बे स्कूलों में यह परीक्षा चौबीस दिसंबर तक ली जाएगी, यानी कि बाईस, तेईस, चौबीस, तीन दिन यह परीक्षा चलने वाली है। पहली पारी पहली पाली सुबह साढ़े नौ बजे साढ़े ग्यारह बजे तक, दूसरी पाली बारह बजे से दो बजे तक होगी। कक्षा तीन से पांच के लिए प्रत्येक विषय के लिए साठ साठ अंक निर्धारित है। कक्षा छह व सात में गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए पचास पचास अंक का लिखित परीक्षा तथा दस दस अंक के प्रोजेक्ट कार्य होंगे। सभी विषयों के लिए जेसीईआरटी द्वारा सभी जिलों के ईमेल पर उपलब्ध कराया जाएगा। या देखिए सभी विषयों के लिए जेसीईआरटी द्वारा सभी जिलों के ईमेल पर उपलब्ध कराया जाएगा। प्रति विद्यार्थी अठारह रुपये की दर से राज्य स्तर से उपलब्ध कराई जाएगी। अठारह रुपये में प्रश्न पत्र, रिपोर्ट कार्ड समेत परीक्षा से संबंधित अन्य खर्च करना है।
ठीक है। सभी जिलों को जो प्रश्न पत्र मिलेगा वो यहाँ पर या देखिए सभी विषयों के लिए जेसीईआरटी सभी द्वारा सभी जिलों, और ये जो एग्जाम होगा दोस्तों सब धनबाद में नहीं होने वाला है, सभी जिले में होने वाला है, ठीक है। सभी जिलों को जो प्रश्न पत्र मिलेगा वो ईमेल में भेज दिया जाएगा, उसके आधार पर एग्जाम होगा। तो क्या अब सबसे बड़ा सवाल जो बन रहा है, क्या दस नवीं से लेकर के आठवीं से लेकर के बारहवीं तक क्या इनका भी एग्जाम अर्धवार्षिक होने वाला है? तो दोस्तों इस पर जल्दी न्यूज सुनने को मिल सकता है आप लोगों को कि आप लोग एग्जाम होगा या नहीं। अगर आप लोग का अर्धवार्षिक परीक्षा होता है तो एक अच्छा ही चीज होगा, इससे आप लोग को पूरा पैटर्न का पता चल जाएगा और एग्जाम देने में बहुत ही आसानी होगी, ठीक है। तो जैसे इस पर न्यूज आती है मैं आप लोगों को बता दूंगा। हालांकि आप लोग एग्जाम से पहले स्कूल में टेस्ट एग्जाम होगा ही, तो जैसे ही उसका कोई नोटिस आता है मैं आप लोगों को जानकारी दे दूंगा। चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और जिस प्रकार से कहा गया आप लोग पुराने मॉडल पेपर को सॉल्व करके अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि उससे बहुत सारे सवाल पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ देख सकते हैं जो इसका कॉपी चेकिंग क्या, क्या लिखा है कि धनबाद में एक लाख तीस हजार बच्चों की परीक्षा होगी। अर्धवार्षिक परीक्षा की कॉपियों की जांच संकुल स्तर पर होगी, यानी कि स्कूल में आप लोग कॉपी जांच नहीं होगी, संकुल स्तर पर होगा। एक संकुल के सभी स्कूलों की कॉपी दूसरे संकुल में की जाएगी, ठीक है। यानी कि एक संकुल का कॉपी दूसरे संकुल में लिया जाएगा, यानी कि ये मान लीजिए कि आप लोग जो कॉपी चेकिंग वो अपने स्कूल में नहीं होने वाला है। तीस दिसंबर तक परीक्षा में शामिल छात्रों की रिपोर्ट देनी है। सात जनवरी तक कॉपी जांच और रिजल्ट पंद्रह जनवरी तक जारी कर देने को कहा गया है। यानी दोस्तों आप लोग जो रिजल्ट है पंद्रह जनवरी तक जारी कर देने को कहा गया है। और कह सकते हैं बहुत अच्छा फैसला है झारखंड बोर्ड यानी जेसीआर, जेसीईआरटी के द्वारा। इससे बच्चों में पढ़ने की और क्षमता बढ़ेगी, यानी और बच्चे पढ़ेंगे, देखेंगे किस तरह एग्जाम दे रहा है। इस प्रकार दसवीं और बारहवीं का भी हो जाए तो बात ही क्या। तो इस पर भी जल्दी न्यूज़ आएगा, क्योंकि आप लोग का भी टेस्ट एग्जाम होने वाले हैं। तो जैसे ही कोई न्यूज़ आता है मैं आप लोग जानकारी दे दूंगा, चैनल पर बने रहिए, ठीक है। चलिए so love you all, thank you all. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।